Hello guys, मैं leenakumari, आप सभी का स्वागत है आपके channel tension free पेपर टाइम में। बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे और अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे होंगे। सो, बच्चों आज की क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है। साथ ही ये कह सकते हैं कि ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस टॉपिक को समझने के बाद आप तमाम टॉपिकों को बड़े ईजिली समझ पाएंगे। साथ ही यह हर टॉपिक के अंदर आपको कहीं ना कहीं हर पॉइंट को समझने में और उसके इम्पोर्टेंट को समझने में हेल्प करेगा। सो अपनी क्लास को स्टार्ट करने से पहले अगर वीडियो पे पहली बार है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो इस चैनल पे आपको मिलती रहती है। सो चलते हैं अपनी क्लास की ओर, समझते हैं कि पर्यटन क्या है और साथ ही पर्यटन का महत्व क्या है। ये दोनों को समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसी से हम समझ पाए कि आज पर्यटन की आवश्यकता या गवर्नमेंट सरकार इसके ऊपर क्यों इतना अधिक जोर दे रही है। सो पर्यटन क्या होता है बच्चों? पर्यटन एक प्रकार से वह प्रक्रिया है जो मनोरंजन करने, अवकाश व्यतीत करने व ज्ञान प्राप्त करने के उद्देश्य से एक स्थान से दूसरे स्थान पर यात्रा कर कर या पैदल कोई यात्रा हो, चाहे वो बस के द्वारा हो, किसी भी कंडीशन में, किसी भी ट्रांसपोर्ट के द्वारा हो, वह एक जगह से जब भी दूसरी जगह पर किसी उद्देश्य से जाता है। और ये जो यात्रा होती है बच्चों वो धन अर्जन करने के लिए होनी चाहिए, तभी वो यात्रा या पर्यटन के अंदर काउंट होगी। तो वह प्रक्रिया जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर किसी भी उद्देश्य से जाते हैं तो वह एक प्रकार से यात्रा कहलाती है। नेक्स्ट है पर्यटन का महत्व। पर्यटन आज हमारी जीविका का साधन बन गया है जो हर मनुष्य की को आकर्षित व प्रभावित करता है, क्योंकि विकासशील देश प्रगति की ओर से गुजर रहे हैं, जैसे भारत, ब्राजील, दक्षिण अफ्रीका, सऊदी अरब आदि देश विकासशील से गुजर रहे हैं। बच्चों पर्यटन आज हमारी जीविका, जीविका मतलब होता है जीने का वो है साधन जिससे हमारा दिनचर्या चलता है। तो आज जो पर्यटन है वो हमारे दिनचर्या के अंदर इतना इन्वॉल्व हो गया है कि यह एक प्रकार से मनुष्य का साधन बन गया है। साथ ही ये इतना मनुष्य को आकर्षित करता है कि वह इससे कोई भी बच ही नहीं सकता, क्योंकि सभी व्यक्तियों को घूमना फिरना, मनोरंजन करना, सारी चीज़ें बहुत ही अच्छी लगती है, इसलिए वो कहीं ना कहीं इससे प्रभावित होता चला जा रहा है। अगर हम विकासशील की बात करें तो भारत, ब्राज़ील, दक्षिण अफ्रीका, सऊदी अरब आदि देश वह विकासशील देश है जो गुटनिरपेक्षता हुए हैं। साथ ही यह द्वितीय विश्व युद्ध के बाद अमेरिका और संयुक्त राष्ट्र अमेरिका से अलग हुए थे और इन्होंने अपना अस्तित्व बनाने के लिए, अपने देश का उदय करने के लिए इन्होंने गुटनिरपेक्षता की नीति की, जिससे आज ये विकासशील देश के अंदर काउंट होते हैं। साथ ही स्वाभाविक है कि पर्यटन हर मनुष्य को प्रभावित करेगा, क्योंकि यह प्रक्रिया एक प्रकार से मनोरंजन के साधन व अवकाश व्यतीत करने का सबसे बड़ा उद्योग बन गया है। अगर मनोरंजन ही ना हो मनुष्य के जीवन में या अवकाश के देने ना हो तो मनुष्य का जो जीवन होता है वो एक सर्कल में चलता रहता है। अगर उस सर्कल को कंटिन्यू चलाते रहे तो जो बॉडी होती है वो कहीं ना कहीं एग्जॉस्ट हो जाती है, जिसकी वजह से वो बहुत थकावट और बहुत अकेलापन सा फील करता है। वो अपनी फैमिली से अलग जाकर भी बहुत सारे लोग होते हैं जो रोज़गार करते हैं तो वो कहीं ना कहीं अपनी फैमिली से बिछड़ जाते हैं, या फिर हम कहें कि अपनी फैमिली को सारी सुविधा प्रदान करने के लिए वह पर्यटक एक देश से दूसरे देश में जाकर या तो व्यापार करता है या कोई भी कार्य करता है। तो वो चाहता है कि कुछ समय के लिए वो अपने परिवार के लिए या अपने परिवार के साथ भी समय बिताए। तो इसीलिए ये प्रक्रिया एक मनोरंजन का साधन भी है, साथ ही यह बहुत महत्वपूर्ण अवकाश है जो मनुष्य अपने फैमिली के संग या फिर इंटरेस्टिंग जगह पर जाना पसंद करेगा। साथ ही अगर हम आज विकासशील देशों में से भारत की बात करें तो भारत आज थर्टी फोरवें स्थान पर है, आ गया है, क्योंकि ये सब इसलिए हो पाया है क्योंकि भारत एक विविधताओं वाला देश है, जहाँ पर हर प्रकार के धर्म, संस्कृति, इतिहास, कला, रहन सहन, खान पीन, कला आदि चीज़ों से पर्यटक आकर्षित व प्रभावित होते हैं। बच्चों, आज अगर हम भारत के विकासशील की बात करें तो भारत आज अपने आप में विकसित देश की ओर बढ़ रहा है, क्योंकि भारत एक विविधताओं वाला देश भी कह सकते हैं और साथ ही भारत के अंदर बहुत सारे धर्म के लोग भाषा बोली जाती है, जिससे पर्यटक आकर्षित होते हैं और भारी मात्रा में यात्रा करते हैं। चाहे वह किसी भी धर्म स्थान से लेकर आकर्षित हो, चाहे वो इतिहास से आकर्षित हो, चाहे वो वहाँ के स्मारक से आकर्षित हो, कला से हो, संस्कृति से हो, ज्ञान से हो, किसी भी रीज़न से वो उससे आकर्षित होकर उस देश में, उस राज्य में या उस क्षेत्र में यात्रा करने के लिए जाते हैं। और आज भारत विकासशील देश से थोड़ा सा ऊपर उठकर विकसित देशों की ओर प्रगति कर रहा है, क्योंकि ये सब इसलिए सिद्ध हो पाया क्योंकि पर्यटन उद्योग ने ये मौका पूरे विश्व के अंदर एक जगह से दूसरे जगह जाने या लोगों को रोज़गार प्रदान करने का एक व्यवस्था की है, या हम कह सकते हैं रोज़गार नौकरियाँ प्रदान की है। और ये सिद्ध हो पाया है सिर्फ पर्यटन के वजह से। और भारत के अंदर इतनी सुंदर सुंदर चीज़ें हो सकती है, सुंदर सुंदर हम प्रकृति कह सकते हैं, इतनी सुंदर प्रकृति है भारत की, या ये हम कह सकते हैं कि इतिहासों में ये जाना गया है कि भारत एक सोने की चिड़िया है, जिससे प्रभावित होकर बहुत सारे पर्यटक भारत को देखने या घूमने के उद्देश्य से भी आए थे और ये प्रक्रिया आज पर्यटन उद्योग ने ले ली। ठीक है बच्चों, जिसकी वजह से पर्यटक भारी मात्रा में में घूमने आते हैं। यही कारण है जो आज भारत थर्टी फोरवें स्थान पर आ पाया है और यही प्रक्रिया न ने आज पर्यटन स्थल को एक बहुत बड़े उद्योग बनाया है, जिससे यात्रा ही नहीं पूरा विश्व कहीं ना कहीं प्रभावित होता है। हम उदाहरण की मदद से समझ सकते हैं। बच्चों, आज पर्यटन उद्योग ने भारत को ही नहीं और भी अन्य देशों को इस व्यवस्था से उभरने, गरीबी से उभरने व पिछड़ी चीज़ों से उभरने का एक सुनहरा मौका दिया है, जिसका प्रयोग कर कर आज विकसित देशों ने अपने आप को एक विकसित ही नहीं बल्कि सबसे शक्तिशाली देशों में भी परिवर्तन किया है, जिसका यह सबसे बड़ा उदाहरण या फिर हम कह सकते हैं ये वो तत्व है जिससे विकसित देशों ने अपने देश की विदेशी मुद्रा को ही नहीं बल्कि अपने देश की इकोनॉमिक्स को भी बहुत अच्छा किया है। और आज यही वो प्रक्रिया भारत के अंदर भी बहुत बड़ा सिद्ध या फिर एक सुनहरा मौका सिद्ध हो गया है, जिससे आज पर्यटक थर्टी फोरवें स्थान पर आ पाया है। ठीक है बच्चों, अब हम उदाहरण से समझते हैं कि वो क्या-क्या उदाहरण है। का महत्व दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। बच्चों, आज पर्यटन के वजह से उसका जो महत्व है वो दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है, तो वो क्यों बढ़ रहा है उसको हम अच्छे से समझते हैं। 2017 में पर्यटन उद्योग को लेकर संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन द्वारा जारी की गई रिपोर्ट में दुनिया भर से अंतर्राष्ट्रीय पर्यटकों के आगमन में सात प्रतिशत की वृद्धि हुई है, जिससे ये अनुमान लगाया गया है कि आने वाले समय में ये प्रतिशत और बढ़ा जा सकता है। बच्चों, कहने का तात्पर्य ये है कि आज पर्यटन उद्योग के वजह से 2017 में हमारे देश के अंदर इतनी भारी मात्रा में पर्यटक आए कि वो उन्होंने हमारे देश की इकोनॉमिक्स को बढ़ाया। और यह report U N W U T O की तरफ से जारी हुई है, जिसमें ये साफ-साफ कहा गया है कि सात प्रतिशत की दर से पर्यटकों का आगमन हुआ है। विदेशी जो हमारे देश में घूमने फिरने की वजह से आए हैं, साथ ही ज्ञान प्राप्त करने के वजह से आए हैं। इसलिए यह अनुमान लगाया जा रहा है कि अगर हम अपने देश के अंदर उन सारी आवश्यकताओं को, साथ ही पर्यटक की जो भी इंटरेस्ट है उन सब चीज़ों के अनुसार डेवलप करें या अपने देश की उन स्थितियों को जो पर्यटक भारी मात्रा में देखने के लिए आ रहे, चाहे वो मंदिर हो, चाहे वो स्मारक हो, चाहे वो कला हो, संस्कृति हो, नृत्य हो, कोई भी ऐसा वो संसाधन जिससे पर्यटक आकर्षित होकर देश में घूमने आ रहे, तो उसे सरकार का दायित्व है कि अच्छे से संरक्षित करके रखना, उसकी सुरक्षा रखना और अगर वो जैसा था पहले जैसा था उसे अच्छे से, अगर उसमें कोई कुछ टूटा फूटा है तो उसे ठीक करवा कर उसे की मरम्मत कराकर ठीक से उसे पुनर्स्थापित करना और उसका देख रेख रखना, जिससे पर्यटक उस चीज़ से प्रभावित होकर और भारी मात्रा में हमारे देश में आए और इससे हमारे राजस्व में बढ़ोतरी और, और विदेशी मुद्रा हम अर्जित कर सके, यह अनुमान लगाया जा रहा है। ठीक है बच्चों, संयुक्त राज्य अमेरिका, स्पेन और फ्रांस अंतर्राष्ट्रीय आगमन से सबसे अधिक पर्यटन राजस्व अर्जित करते हैं। बच्चों, संयुक्त राज्य अमेरिका, स्पेन और फ्रांस अंतर्राष्ट्रीय आगमन मतलब कि जो अंतर्राष्ट्रीय मतलब दूसरे देश के लोग होते हैं वो संयुक्त राज्य अमेरिका, स्पेन और फ्रांस के अंदर भारी मात्रा में घूमने के लिए जाते हैं, जिसके वजह से संयुक्त राज्य अमेरिका, स्पेन और फ्रांस के जो आर्थिक स्थिति या फिर हम राजस्व कहें वो इतनी भारी मात्रा में बढ़ा है कि इससे ये अनुमान लगाया जा सकता है कि पर्यटक कितनी भारी मात्रा में इस देशों में जाते हैं और इसी वजह से इनकी आर्थिक इकोनॉमिक्स भी ठीक हो पाई है और ये विकसित देशों के अंदर उभर पाए हैं। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है बच्चों 2017 के दौरान पर्यटन से संयुक्त राज्य अमेरिका का राजस्व 77 मिलियन अंतर्राष्ट्रीय आगंतुकों से 211 बिलियन अमेरिकी डॉलर था। बच्चों, कहने का तात्पर्य ये है कि जो संयुक्त राज्य अमेरिका है उसका जो राजस्व है वो 77 बिलियन था, परंतु 2017 के अंदर भारी मात्रा में पर्यटक आए घूमने अमेरिका के अंदर, तो उनकी जो इकोनॉमिक्स है या फिर हम कह सकते हैं राजस्व है वो 211 बिलियन अमेरिकी डॉलर हो गया। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है स्पेन का राजस्व 82 मिलियन अंतर्राष्ट्रीय आगमन से 68 बिलियन अमेरिकी डॉलर आय के साथ दूसरे स्थान पर है। बच्चों, स्पेन के अंदर भी जो उसका राजस्व था वो 82 मिलियन अंतर्राष्ट्रीय आगमन से बढ़ा, जिसके वजह से जो 82 मिलियन से बढ़कर 68 बिलियन अरब डॉलर हो गया। स्पेन के अंदर भारी मात्रा में पर्यटक घूमने आने के वजह से यह 82 मिलियन से बिलियन में कन्वर्ट हो गया। ठीक है बच्चों, जो वो दूसरे स्थान पर आ पाया। नेक्स्ट है फ्रांस ने स्पेन और संयुक्त राज्य अमेरिका की तुलना में अधिक पर्यटक 87 मिलियन प्राप्त किए हैं, लेकिन 61 बिलियन अमेरिकी डॉलर का राजस्व अर्जित किया है, जो इसे तीसरे स्थान पर रखता है। कहने का तात्पर्य बच्चों ये है कि फ्रांस और स्पेन के अंदर जो फ्रांस है उसने स्पेन और संयुक्त राज्य अमेरिका का जो डॉलर है या फिर हम कह सकते हैं भारी मात्रा में जिस प्रकार से पर्यटक आते हैं उसका जो 87 मिलियन राजस्व बनता है वो डबल हो गया और 61 बिलियन अमेरिकी की डॉलर का राजस्व अर्जित किया सिर्फ और सिर्फ अमेरिका के पर्यटकों से। ठीक है बच्चों, जिसके वजह से यह तीसरे स्थान पर आया। आदि उदाहरण से समझा जा सकता है कि पर्यटन उद्योग ने अपने आप को इतना विकसित कर लिया है कि यह अर्थव्यवस्था को तो बढ़ाता ही है, साथ ही यह हमारे सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक, आर्थिक आदि पहलुओं पर भी अपना प्रभाव डालता है। बच्चों, हमने अभी देखा कि किस प्रकार से अमेरिका, फ्रांस और स्पेन भारी मात्रा में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जब पर्यटक देशों विदेशों से वहाँ देशों में घूमने आते तो उनको कितने भारी मात्रा में प्रॉफिट होता है, उनका राजस्व डबल ट्रिपल हो जाता है, जिसके वजह से उनकी आर्थिक स्थिति अच्छी हो जाती है। और ये सब सिद्ध किस वजह से हो पाया है? पर्यटन के वजह से हो पाया है। इसलिए पर्यटन को इतना महत्व दिया जा रहा है और विकसित देश इस चीज़ को समझ गए हैं कि यही वो एक महत्व है या एक वह केंद्र बिंदु है जिससे भारी मात्रा में हम अपने देश के राजस्व को और बढ़ा सकते हैं। अब देखते हैं कि किस प्रकार से पर्यटन ने हमारे आर्थिक स्थिति में ही नहीं बल्कि सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक, आर्थिक आदि पहलुओं को भी प्रभावित किया है। वह कौन-कौन से बिंदु हैं? तो पहला बिंदु है बच्चों, पर्यटन उद्योग हजारों में लोगों को रोजगार प्रदान कर रहा है। बच्चों, जिस प्रकार से भारी दे, देश से हमारे देश के अंदर घूमने के लिए पर्यटक आ रहे हैं तो उन्हें सर्विसेज देने के लिए नौकर चाकरों की वहाँ उनको उनकी आवश्यकता तक पहुँचाने के लिए लोगों की ज़रूरत होती है, जिसके वजह से भारी मात्रा में उन लोगों को रोजगार मिल रहा है कहीं ना कहीं। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है पर्यटन उद्योग सभ्यता व संस्कृति में विकास करने में मदद करता है, जिससे भारी मात्रा में पर्यटक यात्रा कर सके। बच्चों, जो पर्यटन उद्योग है वो हमारी सभ्यता संस्कृति को विकास करने में मदद करता है, साथ ही जिससे पर्यटक भारी मात्रा में वहाँ घूमने वहाँ उसे देखने के लिए आकर्षित होकर वहाँ पर आने का प्लान बना सके, जिससे भारी मात्रा में उन्हें तो प्रॉफिट होगा ही होगा, साथ में वो जिस भी सभ्यता में घूमने जाएंगे उन लोगों को रोजगार या उपभोक्ता की प्राप्ति भी होगी। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है पर्यटन अर्थव्यवस्था के जरिए राजस्व का बढ़ता है। बच्चों, हर जिस भी देश के अंदर भारी मात्रा में पर्यटक घूमने जाता है तो उसके वजह से उसके राजस्व भी बढ़ता दिखाई देता है, जिससे उनकी आर्थिक स्थिति अच्छी होती है उस देश की। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है पर्यटन के जरिए पूरा देश और विश्व अपना सा प्रतीत लगता है, जिससे राष्ट्रीय एकता बढ़ाने में मदद मिलती है। बच्चों, जब भी पर्यटन हमारे देश में आते हैं या फिर हम कहें कि विदेशी पर्यटक जब भी हमारे देश में घूमने के लिए आते हैं तो उनका जो बोलने तरीका होता है या फिर हम कह सकते हैं उनके संग हम जिस तरीके का व्यवहार करते प्रेम पूर्वक, तो वो एक तरीके से अपनापन लगता है, अपने लोग लगते हैं, जिसके वजह से राष्ट्रीय में एकता बढ़ने में मदद भी मिलती है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है पर्यटन विश्व के आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक व राजनीतिक ढांचे का विकास करता है। बच्चों, जब पर्यटन उद्योग का विकास होगा तो कहीं ना कहीं हर चीज़ भी प्रभावित होगी और अगर उसमें कमी है तो उसको सुधारा भी जाएगा, चाहे वो हमारे नगर हो, चाहे वो हमारे शहर हो, चाहे कोई भी प्रोडक्ट हो, कोई भी चीज़ जो पर्यटक की सर्विसेज के अंदर आती है उसको देना है तो उस चीज़ में डेवलप किया जाता है, जिससे हमारी आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक तीनों ही तरीके से ढांचा प्रभावित होता दिखाई देता है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है पर्यटन विदेशियों और नागरिकों के बीच सांस्कृतिक आदान प्रदान की भावना पैदा करता है, जिससे पर्यटक भारी मात्रा में घूमने आते हैं। बच्चों, पर्यटन ही वो प्रक्रिया है जो हमारे देशियों और विदेशों से एक दूसरे के बीच में अपने शब्दों का, अपनी संस्कृति का या अपनी भावना का विचार विमर्श करती है या हम कहते हैं वार्तालाप करती है, जिसके वजह से वो पर्यटक भारी मात्रा में प्रभावित होता है और उसे घूमने के लिए उस देश में या उस विदेश में या फिर उस राज्य में जाता है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है पर्यटक भारी मात्रा में पर्यटन की संस्कृति, विभिन्न परंपरा और पाक कला का अनुभव करने के लिए यात्रा करते हैं। बच्चों, पर्यटक भारी मात्रा में यात्रा इसलिए भी करते हैं क्योंकि उन्हें संस्कृति जानने का शौक होता है या हम वहाँ की परंपरा से वह प्रभावित होते हैं या कला से प्रभावित होकर वहाँ यात्रा करने जाते हैं। जैसे हम उदाहरण से एक समझ सकते हैं कि ऑस्ट्रेलिया की जनसंख्या पर्यटन से अत्यधिक प्रभावित है। इसकी आबादी लगभग चार मिलियन है और लगभग बाईस हज़ार नागरिक केवल पर्यटन क्षेत्र द्वारा ही कार्यरत है, मतलब काम करते हैं। कहने का तात्पर्य बच्चों ये है कि एक ऑस्ट्रेलियन देश है जहाँ पर भारी मात्रा में पर्यटक पर ही लोग निर्भर होते हैं और उन्हीं से अपना जीवन यापन करते हैं। ये सबसे बड़ा उदाहरण है बच्चों जो यह बताता है कि पर्यटन का कितना महत्व आज बढ़ता जा रहा है। जिस तरीके से डेवलपमेंट हो रहा है उस तरीके से आज हमारा कहीं ना कहीं भारत ही नहीं पूरा विश्व प्रभावित होता दिखाई दे रहा है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है विदेशी पर्यटक मेज़बान देश में विविधता और संस्कृति समृद्धि लाते हैं। बच्चों, जब भी कोई भी पर्यटक किसी देश के अंदर जाता है, चाहे वो देश का हो विदेश में जाए, विदेश का देश में आए, तो वो वहाँ की संस्कृति, वहाँ का पहनावा, वहाँ के वार्तालाप या फिर हम कह सकते हैं वहाँ का बोलचाल अपने देश से दूसरे देश में लेके जाता है, जिससे वो चीज़ें उस देश में कहीं ना कहीं रह जाती है, जिससे वो अपनाने की कोशिश करते हैं। तो इसी तरीके से हम किसी भी देश के अंदर जाते हैं या विदेश में घूमने जाते हैं तो वहाँ की जो संस्कृति होती है वो कहीं ना कहीं हम अपने देश की संस्कृति में ऐड करते ही करते हैं। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है पर्यटन विदेशियों के लिए एक नई संस्कृति के बारे में जानने का एक बड़ा अवसर है, जो युवा उद्यमियों को नए उत्पाद और सेवाओं को स्थापित करने की अनुमति देता है, जो अकेले निवासियों की स्थानीय आबादी पर टिकाऊ नहीं होगा, वह विदेशी उत्पादों को भी सम्मिलित करेगा। कहने का तात्पर्य बच्चों ये है कि जो पर्यटन है, पर्यटन उद्योग इतना विकसित हो गया है कि आज विदेशी और स्वदेशी जितनी भी संस्कृति है वो मिल गई है, जिसके वजह से आज जो सर्विसेज चाहिए या फिर वो सुविधाएँ देनी है पर्यटक को, वो मिक्सअप हो गई है, जिसके वजह से युवा उद्यमियों को, मतलब आज की पीढ़ी को नए नए चीज़ों का आविष्कार करने का, नए नए उत्पादों का उदय करने का एक सुनहरा अवसर मिला है, जिससे वो स्थानीय आबादी पर टिकाऊ नहीं होगा, मतलब उस देश के लोगों पर ही नहीं विदेशी उत्पादों को भी मिक्स करते हुए वहाँ तक भी पहुँचाया जा सकता है, जिससे हमें किसी भी प्रोडक्ट या सर्विसेज पर वहाँ की विदेशी मुद्रा अर्जित करने का एक मौका मिल सकता है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है पर्यटन उद्योग की मदद से देश विदेश के पर्यटकों की प्राथमिक आवश्यकताओं को सरल व सुलभ किया जा रहा है, जिससे पर्यटक कुछ दिन के लिए आए परंतु उन सुविधाओं व आवश्यकताओं से अधिक प्रभावित होकर कुछ दिनों के लिए और रुक जाए। बच्चों, आज हम पर्यटन उद्योग पर अधिक महत्व दे रहे हैं और अधिक जोर दे रहे हैं, जिसके वजह से पर्यटक भारी मात्रा में वहाँ पर रुक सके। अगर वो कुछ दिनों के लिए आया है तो वो और लंबे समय तक रुक सके, इस पर अधिक जोर दिया जा रहा है। जो उसकी प्राथमिक आवश्यकता है उसे समय समय पर और डेवलप की जा रही है और उसको अधिक से अधिक सुलभ बनाया जा रहा है, जिससे प्राथमिक आवश्यकता को लेने के लिए पर्यटक को किसी भी परेशानी का सामना ना करना पड़े। अगर वो एक दिन के लिए आया तो और अधिक दिनों के लिए रुक सके। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है पर्यटन यात्रा को आसान व पर्यटकों के मनोरंजन के साधन भी सम्मिलित किए जा रहे हैं, जिससे पर्यटक को यात्रा के दौरान ना बोर व अकेलापन ना लगे। यह सुविधाएं अन्य लोगों को रोजगार व ग्राहक प्रदान करेगी, जिससे विदेशी मुद्रा अर्जित करने की की जा सकेगी। बच्चों, कहने का तात्पर्य यह है कि पर्यटन यात्रा के दौरान ऐसे संसाधन या ऐसे एक्टिविटियाँ जोड़ी जा रही है जिससे पर्यटक बोर और अकेला फील ना करे। जैसे हम नृत्य ले सकते, अगर वो विदेशी दूर से आ रहा है तो वो उस दौरान जिस दौरान वो अकेला बैठा है तो वो वहाँ का नृत्य देखेगा और नृत्य देखने के कुछ चार्जेस लिए जाते हैं जिसे उसे देने होंगे। अगर वो बोर हो रहा है तो ऑब्वियसली बात है कि पर्यटक चाहेगा कि वो वहाँ की संस्कृति व वहाँ का नृत्य भी इंजॉय करे, तो वो कुछ पैसे उस चीज़ पर भी अर्जित कर सकता है, जिससे वहाँ के जो भी पर्यटक नर्तक है उन लोगों को उन पर्यटकों से एक रोज़गार के रूप में उन्हें पैसे मिलेंगे, जिससे उनका जीवन यापन होगा और इस प्रकार से हम विदेशी मुद्रा को अर्जित कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है पर्यटकों की सुविधाओं के लिए सरकार परिवहनों की सुविधाओं को और सुलभ कर रही है, जिससे पर्यटक को कोई भी जानकारी व सुविधाओं को लेने के लिए परेशान ना होना पड़े। इसलिए परिवहनों के स्थानों पर सहायता कक्ष, आराम कक्ष, जानकारी कक्ष आदि कक्षों की स्थापना की, जिससे कुछ लोगों को वहाँ रोजगार प्राप्त हो सके। बच्चों, आज पर्यटक की सुविधाएं, जो भी पर्यटक की प्राथमिक आवश्यकताएं होती है या ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन उसे लेनी होती है, वो परेशान होता है कि किस प्रकार से उसका बस नंबर या उसका डिब्बा कौन सा है। कभी-कभी उसका उस सूची में नाम दर्ज नहीं होता परंतु उसने रजिस्टर कराया होता है आदि तमाम सवालों से जब परेशान हो जाता है तो उसे समझ नहीं आता, जिससे भारी मात्रा में पर्यटक ऐसे परिवहनों का कम प्रयोग करते हैं। तो इसको ठीक करने के लिए गवर्नमेंट ने सहायता कक्ष, आराम कक्ष, जानकारी कक्ष आदि तमाम कक्षों की स्थापना की है, जिससे उन लोगों को रोजगार भी मिलेगा जो वहाँ पर काम कर रहे हैं और साथ ही उन लोगों की सहायता भी हो पाएगी पर्यटकों की, जिससे वह ग्रस्त हो रहे हैं पर्यटक की यात्रा के दौरान। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है सरकार ने धर्म स्थलों से जुड़े मंदिर व कलाओं को सुव्यवस्थित तो किया ही है, बल्कि इसके देख रेख के लिए भी सुविधाएं सुनिश्चित कराने का निर्णय लिया है, जिससे लोगों को मंदिर व किलों की देख रेख के लिए नौकर व कर्मचारी नियुक्त किए जा सके। बच्चों, ये जो धर्म स्थल है वो कहीं ना कहीं हमारे पौराणिक या फिर हम कह सकते हैं ऐतिहासिक धर्म स्थलों से या आस्था से जुड़ा है, जिसे आज प्रकार से पहाड़ी माता में पर्यटक धर्म स्थल की ओर आकर्षित होकर या फिर हम कहें आस्था से जुड़कर उस दिशा की ओर या उस स्थल की ओर जाता है। उस सुविधा को सुलभ करने के लिए सरकार ने कई कई नियम कानून बनाए हैं जिससे वह यात्रा आसानी से कर सके। साथ ही उस धर्म और स्थल से जुड़े मंदिरों की रक्षा के लिए और उसको सुव्यवस्थित रखने के लिए, साफ सफाई रखने के लिए वहाँ नौकर चाकर रखे हैं, जिसके वजह से उन लोगों को भी रोजगार मिलता है, स्थानीय लोगों को, जिससे पर्यटक वहाँ आराम से जा भी सके और साफ सुविधा उन्हें वहाँ पर मिले, जिससे पर्यटक भारी मात्रा में वहाँ घूम सके। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है पर्यटन की मदद से शिक्षा, संस्कृति, खान पान, रह पहनना ओढ़ना आदि क्षेत्रों में नए विचार व पहनावे का उदय हुआ है। बच्चों, पर्यटन ने इस विश्व को इस तरीके से विकसित कर दिया है कि आज हमारी शिक्षा, संस्कृति, खान पान, ओढ़ना पहनावा, विचारों में भी आदि परिवर्तन देखने को व उसको विकसित करने का एक सुनहरा मौका दिया है, जिसके वजह से आज हमारे बोलने का, कहने का जो कन्वर्सेशन है वो इतनी स्मूथ हुई है कि हम एक विदेशी पर्यटक को अपने देश का ही वासी समझते हुए उसे वार्तालाप करते हैं, उसकी हर समस्या का समाधान देते हैं, जिसके वजह से वो और लंबे समय तक वहाँ पर टिक सके और उसे कोई भी समस्या का सामना ना करना पड़े। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है पर्यटन माध्यमों से विचारों में तेजी आ रही है, जैसे अखबार, रेडियो, टीवी, मोबाइल, पत्रिका, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट आदि। बच्चों, पर्यटन उद्योग के अंदर एक ही जगह पर नहीं बल्कि आज हमारी टेक्नोलॉजी पर भी इफेक्ट देखने को मिलता है, जिसके वजह से हमारे अखबार जो भी पुराने वार्तालाप करने के जो भी साधन थे उन सभी साधनों में डेवलपमेंट हुआ है। जैसे अखबार की जगह और रेडियो की जगह आज टीवी, मोबाइल ने ले ली है, पत्रिका की जगह इलेक्ट्रॉनिक गैजेटों ने आदि ने ले लिए, जिसके वजह से आज भारी मात्रा में हम कहीं पर भी बैठकर किसी भी पर्यटक को उस टीवी में या फिर मोबाइल के ज़रिए आसानी से देख सकते हैं और वहाँ की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है पर्यटन के द्वारा इतने बदलावों से पर्यटकों के मन में जगह-जगह घूमने के लिए उत्सुकता हुई है। साथ ही पर्यटक शिक्षित हुए हैं व अन्य जानकारियाँ प्राप्त करने की इच्छा बढ़ रही है। बच्चों, पर्यटन के वजह से आज हमारे मन में इधर उधर घूमने के लिए या हम किसी भी क्षेत्र या किसी भी स्थल से प्रभावित होकर हम वहाँ घूमने जाते हैं और वहाँ की जानकारियाँ प्राप्त करते हैं, जिससे कहीं ना कहीं हमारी नॉलेज बढ़ती है और हम कहीं ना कहीं और शिक्षित होते नज़र आ रहे हैं। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है पर्यटन की सहायता से देशों के अन्य देशों से अच्छे संबंध हुए हैं, साथ ही राष्ट्रीय में अंतर्राष्ट्रीय स्तर में अपनापन आया है, जिससे एकता, शांति, प्रेम भाव आदि तत्वों का उदय हुआ है। बच्चों, पर्यटन ने आज हमारे देश विदेश व राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय स्तर को इस तरीके से जोड़ने में सहायता की है कि जिससे आज हम किसी भी विदेशी देश के अंदर हो, चाहे हम अपने देश के अंदर हो, कोई भी वो पर्यटक जो उस देश में घूमने आया है वो एक हिचकिचाता नहीं है या फिर किसी भी सर्विसेज को लेने के लिए वह ऐसा फील अनकंफर्टेबल फील नहीं करता, जिससे पर्यटक भारी मात्रा में घूमने आते हैं। जब हमें हर प्रकार की सुविधा, कंफर्ट जोन हर जगह पर मिलता है तो पर्यटक भारी मात्रा में उस देश में जाते हैं और जिस वजह से ये है हमारे देश में, हमारे विदेशों में या अन्य लोगों के अंदर प्रेम भाव का तत्व उदय करती है, जिससे हमारे देश के अंदर व विदेशों के बीच में अच्छे संबंध स्थापित करती है। साथ ही एकता, शांति, प्रेम भाव जैसे तत्व भी हमारे मन में विकसित करती है उस देश के या उस विदेश के लिए। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है पर्यटन के वजह से देशों व विदेशों के विचारों को रखने का मौका व समझने का मौका मिला है, जिससे यह अनुमान लगाया जा सके कि प्राकृतिक व पर्यावरण ज़्यादा प्रभावित ना हो, जिससे मानव को हानि का सामना ना करना पड़े। बच्चों, पर्यटन ही वह वजह है जिससे एक देश को दूसरे देश के सामने उसकी समस्याओं को दिखाने का मौका मिला है या किसी भी चीज़ से जो हमारे प्रकृति को, हमारे पर्यावरण को ख़राब कर रही है, वो अपने तत्वों को उन शब्दों के साथ स्पष्ट कर सके। एक ऐसा माहौल क्रिएट हुआ है या हम कह सकते हैं देश विदेश के लोग आपस में जुड़े हैं, वो किसी भी टॉपिक पर जो गंभीर है विश्व के लिए उन सभी के ऊपर चर्चा कर सकता है। ये एक मौका हमें आज पर्यटन के वजह से दिखाई दिया है या निर्मित हुआ है। ठीक है बच्चों, नए प्रकार हमने देखा कि पर्यटन किस प्रकार विश्व को प्रभावित करता है और जिस भी देश में इस पद्धति पर अधिक धन खर्च किया जाता है वह देश भारी मात्रा में पर्यटक को अपनी ओर आकर्षित करते हैं, जिससे उस देश का राजस्व बढ़ता है और वही देश खुद को डेवलप करता है, जिससे वह अपने देश की स्थिति बदल सकता है। अगर विकासशील देश है तो वह विकसित देश बन सकता है और इस प्रकार पर्यटन का बहुत महत्व होता है। बच्चों, कहने का तात्पर्य ये है कि जिस प्रकार पर्यटन ने हमें आपस में एक साथ जोड़ा है, वह अन्य तत्वों पर प्रभाव डाला है, उस प्रकार से विकासशील देश धीरे धीरे विकसित की ओर भी बढ़ सकते हैं और संभावना है कि वो विकसित देशों में भी काउंट हो सकते हैं। और जो भी देश अपने पर्यटन स्थल को या पर्यटन को इस तरीके बनाता है कि पर्यटक एकदम से ही देखकर प्रभावित हो सके, तो उस देश के जो भी अर्थव्यवस्था होती है वो मजबूत होती है। साथ ही वहाँ की सरकार अपने पर्यटन पर अधिक मात्रा में इन्वेस्ट करती है, जिसके वजह से उस स्थल को, उस जगह को या उस धर्म को के से जुड़े मंदिरों को उस तरीके से सुसज्जित किया जा सके जिससे पर्यटक एक बार सुनने पर या तो उसको देखने के लिए उतना उत्सुक हो जाए या वहाँ पर जाने के लिए अपने आप को ना रोक पाए। स्थल पर की जाती है तो पर्यटक भारी मात्रा में जाते हैं और यह देशों को अपने पर्यटन स्थल पर अधिक मात्रा में इन्वेस्ट करना चाहिए, वही पर्यटक को अधिक मात्रा में प्रभावित कर सकता है। और इस प्रकार से बच्चों हमने समझा कि किस प्रकार से आज पर्यटन एक बहुत बड़ा उद्योग बनकर आया और किस प्रकार से उसने तमाम चीज़ों पर, हर एक छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी चीज़ों के ऊपर अपना महत्व छोड़ा है और इसका एक साधन बन गया है, जिसके वजह से अगर पर्यटक अपने जीवन में उस चीज़ का प्रयोग ना करे तो उसे अधूरा सा महसूस होता है। और इस प्रकार आज मानव के हर एक साधन के अंदर पर्यटन ने अपना एक अस्तित्व बना लिया, इसके बिना उसका जीवन अधूरा हो गया। और आज हम कह सकते हैं कि पर्यटन इतना महत्वपूर्ण बन गया है कि हमारे हर चीज़ में वो अपनी बहुत बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अगर कोई डाउट हो तो बच्चों प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट्स करें। आप वीडियो को लाइक नहीं करते, वीडियोज़ देख रहे तो, तो प्लीज़ एक लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। अगर ये आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा या हेल्पफुल रहा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you बच्चों।